दोस्तों इस वीडियो की शुरुआत करते हैं रसलमेनिया उनतीस से। तो WWE ने अभी हाल फिलहाल में अपने प्रोडक्शन ट्रक्स के पोस्टर्स को अपडेट करा है और यहां पर रसलमेनिया उनतीस का पोस्टर हमें देखने को मिला है, जहां पर Seth freaking Rollins, Bianca Belair, Rhea Ripley and Beast Brock Lesnar को हेवी तरीके से एडवर्टाइज किया गया है। और यहां पर वन हंड्रेड परसेंट कंफर्म है कि बीस्ट Brock Lesnar WrestleMania उनतीस में बड़ा मैच रसल करने वाले हैं। वैसे क्राउन ज्वेल इवेंट में बॉबी लेस्ली ने Brock Lesnar को बुरी तरह से डिस्ट्रॉय कर दिया। अब देखना होगा Brock Lesnar Survivor series तक वापस आते हैं या फिर रसलमेनिया उनतीस में Brock Lesnar and Bobby Lashley का बड़ा मैच हमें देखने को मिलता है, लेकिन स्टिल हमें इसके लिए वेट करना होगा। बात करें अगली अपडेट की तो कल हुए मंडे नाइट रॉ की व्यूअरशिप सामने आ चुकी है और according to WrestleNomics Monday Night Raw की overnight average viewership one point five nine three million record हुई है, जो कि बहुत कम है क्योंकि मंडे नाइट रॉ का एपिसोड काफी कमाल का था। बॉबी लेस्ली ने सेथ रोलिंस को डिस्ट्रॉय कर दिया। Money in the Bank winner Theory अपनी Money in the Bank briefcase कल मंडे नाइट रॉ में हार चुके हैं, फेल हो चुके हैं कैश इन करने में, लेकिन फिर भी मंडे नाइट रॉ की व्यूअरशिप टू मिलियन के नीचे रहती है। वैसे आप लोगों ने रॉ का एपिसोड देखा है तो कमेंट करके बताओ मंडे नाइट रॉ की ये व्यूअरशिप डिजर्विंग है या नहीं है, कम है या फिर ज्यादा है, जो भी आपके थॉट्स है कमेंट करके बता दो। बात करेंगे अगली अपडेट पर तो Survivor series दो हज़ार बाईस को लेकर WWE मेजर प्लान बना रही है, क्योंकि WWE को वॉर गेम्स के वीडियो पैकेज के लिए फुटेज चाहिए, लेकिन एन एक्स टी में जितने भी वॉर गेम्स मैचेस हुए हैं उनमें जिन सुपरस्टार्स ने कंपीट किया था उन सबको WWE ने रिलीज कर दिया और अब WWE उन सुपरस्टार की फोटोज को यूज नहीं करेगी। इसलिए इन फ्यूचर वॉर गेम्स की वीडियो पैकेज के लिए WWE Survivor series दो हज़ार बाईस में होने वाले first main roster War Games के लिए कुछ क्रेजी मोमेंट्स प्लान कर रही है जो हमें सर्वाइवर सीरीज में देखने को मिलेंगी, जो आप सबको हैरान कर देंगी। बाकी वेट करना होगा WWE Survivor series को लेकर क्या कुछ क्रेजी प्लान करती है। बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ तो सेमस को WWE ने इंजरी के चलते टीवी से रिटर्न ऑफ कर दिया, लेकिन असल में सेमस ने अभी हाल फिलहाल में शादी की है जिसकी वजह से उन्हें स्मैकडाउन से रिटर्न ऑफ किया गया था। लेकिन दोस्तों अब पीडब्ल्यू इनसाइडर ने रिपोर्ट दी है कि सेमस नेक्स्ट वीक स्मैकडाउन में अपना रिटर्न कर लेंगे। तो देखना होगा सेमस के रिटर्न के बाद ब्राउलिंग ब्रूट्स किसके साथ अपनी फ्यूड करते हैं, क्या वो ब्लड लाइन के साथ कंटिन्यू रहेंगे या फिर किसी और के साथ ब्राउलिंग ब्रूट्स हमें फ्यूड करते हुए दिखाई देंगे। इसी के साथ मंडे नाइट रॉ में थ्योरी अपनी money in the bank ब्रीफ केस को कैश इन करते हैं, जहां पर वो फेल हो जाते हैं। जिसके बाद कॉर्बिन ट्वीट करके लिखते हैं, hey Theory, welcome to the club, we are a special group led by John Cena. और यहां पर कॉर्बिन ने ये ट्वीट इसीलिए किया है क्योंकि कॉर्बिन भी दो हज़ार सत्रह में अपनी money in the bank briefcase को जिंदर महल के अगेंस्ट कैश इन करने में फेल हुए थे। और जॉन सीना का नाम इसीलिए लिखा है क्योंकि जॉन सीना वो पहले सुपरस्टार थे जो अपनी money in the bank briefcase को कैश इन करने में फेल हुए थे। तो यहां पर एक तरह से कॉर्बिन ने welcome करा है थ्योरी को अपने ग्रुप में, जिसमें वो सभी सुपरस्टार शामिल है जो अपनी money in the bank briefcase को कैश इन करने में फेल हुए थे, इंक्लूडिंग जॉन सीना। और दोस्तों फिलहाल थ्योरी की money in the bank fail होने के पीछे असल रीजन सामने आया है। दरअसल दोस्तों रिपोर्ट के मुताबिक जो प्रोड्यूसर थे मंडे नाइट रॉ के, वो काफी एक्साइटेड थे क्योंकि सेथ रोलिंस को टॉप बेबीफेस सुपरस्टार बनाना है, इसीलिए सेथ रोलिंस पर पहले बॉबी लेस्ली ने अटैक करा और फिर थ्योरी की कैश इन करवा दी। और यहां पर Seth Rollins still U S champion है। और दोस्तों फैंस भी सेथ रोलिंस को काफी चीयर करते हैं और थ्योरी की मनी इन the bank सिर्फ इसीलिए वेस्ट की गई ताकि सेथ रोलिंस को टॉप बेबीफेस बना दिया जाए। हालांकि रिपोर्ट के मुताबिक थ्योरी पर विंस मैकमैहन की रिटायरमेंट के बाद बैक स्टेज में किसी तरह की हीट नहीं है। और जो रसलमेनिया थर्टी नाइन में जॉन सीना एंड थ्योरी के बीच मैच को लेकर प्लान बनाया गया था वो स्टिल ऑन the table है। और दोस्तों थ्योरी एंड जॉन सीना का मैच स्टिल हमें देखने को मिलेगा रसलमेनिया थर्टी नाइन में। और रिपोर्ट के मुताबिक थ्योरी को लेकर कुछ बड़े प्लान्स है WWE के पास जो कि इन फ्यूचर हमें देखने को मिलेंगे। तो स्टिल हमें वेट करना होगा कि थ्योरी के लिए मंडे नाइट रॉ में क्या कुछ बड़े प्लान्स है। बात करें फाइनल स्टोरी की तो ड्रू मैकिंटायर इंडिया पहुंच चुके हैं, जहां पर उन्होंने जॉन अब्राहम के साथ फोटो शेयर करके लिखा है बिग थिंग कमिंग। दरअसल दोस्तों सोनी स्पोर्ट्स नेटवर्क ने ड्रू मैकिंटायर को इंडिया में इनवाइट किया है, जहां पर वो Drew McIntyre and John Abraham के साथ कुछ बड़ा शूट करेंगे, लाइक डॉक्यूमेंट्री या फिर किसी तरह का इंटरव्यू इन फ्यूचर हमें सोनी स्पोर्ट्स नेटवर्क पर देखने को मिलेगा। अब दोस्तों ड्रू मैकिंटायर इंडिया में आ चुके हैं तो मुझे लगता है सोनी स्पोर्ट्स वाले इंडियन फैंस के लिए किसी तरह का मीटअप रख सकते हैं, जहां पर फैंस स्टेज पर Drew McIntyre and John Abraham को एक साथ देख सकते हैं। लेकिन स्टिल वेट करना होगा कि सोनी स्पोर्ट्स वाले ड्रू मैकिंटायर को लेकर इंडिया में किसी तरह का मीटअप प्लान करते हैं या नहीं। वैसे फिलहाल ड्रू मैकिंटायर इंडिया में है तो आप लोग इसके ऊपर अपने थॉट्स कमेंट कर सकते हो कि आप उनका मीटअप देखना चाहते हो या नहीं। तो बस ये थी अपडेट की वीडियो, अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दो एंड कमेंट कर देना इन सभी अपडेट्स पर, एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लो for latest wrestling update in Hindi. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।